आज हम लोग विजिनिंग के प्रतम अध्याई की बात कर रहा है, प्रोब्लम बैस्दोन अलफाबेट और प्रोब्लम बैस्दोन अलफाबेट अंग्रेजी वर्ण माला पर आधारित एक अध्याई है और इसमें आपके बाद पहला प्रस्ण ये दि अक्षर संख्या हो तो कि पांच अक्षरों का योग 51 होगा तो यहां पर जो पहला उप्षन हमारे पास है वो है ए आई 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 ओ ए यू और दूसरा उप्षन है ए ए इ आई ओ टी तीश्रा उप्षन है ए ओ यू ए ए ए अच और चोथा उप्षन है आपास है ए आई ओ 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 आई और जे अब जब इनके योग की बात करते हैं तो देखो हमें पहले इनका नंबर बता होना चीजिसे आई ए का होता है वन और आई का होता है नाइन ओ का होता है पंदरा ए का होता है पांच और यू का होता है एक्किस तो इक्किस पांच छब्विस और पंदरा इकता है तो आलिस और नो पचास और एक इक्यावन इसका हमारा योग हो गया एक्यावन यह हमारा आप्शन है तीक है अगले कोशन की तरफ बढ़ता है अब हमारे पाद दूसरा प्रस्थना है यदि अंग्रेजी वर्ण माला में एक की जगे दो बी की जगे एक सी की जगे चार डी की जगे तीन इसी तरह आगे करम जारी रहे तो M के इस्तान पर क्या लिखा जाएगा ज्यानी कि अगर हम अलभा पर थोड़ा सा लिखने का परियास करें A B C D E F G H I J K L M N तो यहां पर इसने लिख दिया दू यहां भी लिख दिया एक इसको लिख दिया टीन तो यानी बता चलन रहा ना कि नंबर ऊसे लिखने लिख दिक है तो हम दो-दो के जोड़े पर नंबर लिखते थे 1678 और 19 ऑर इसी तरह इसका ग्यारा और इसका बारा कि इसका तेरा अदर इसका चाउदा यांनि हमक हमसे पूज़ आलगा है कि एंगरे जी वर्णवाला में अक्षर M के ठीक बाई कौन सा अक्षर होता है तो हम अलपा वेड लिख सकते हैं A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N क्योंकि हमें के अबल बाई बताना है तो पहले तो हमें यह बता जिले कि बाई हां कौन सा होता है तो हम एक सब लिखते हैं बांदा जिसमें बा जिदर होता है उदर बाई होता है जिदर दा होता है अब हमसे पूझ रहा है M के ठीक बाई यह हमारा M है और M का बाई है इदर है जिदर बा लिखा है यानि M के बाई कौन है L बस इतना आपको ध्यान देना है अब हमारे पास प्रस्णा है अंग्रेजी वर्ण माला में आपके बाएं से सतरवे अक्षर के बाएं सातवा अक्षर क्या हो अभी उसने कहा अंग्रेजी वर्ण माला में ने की विपरीत का है ने की अर्धान से विपरीत का है तो हम क्या करेंगे ए से लेके जट तक के अलभावेड लिखेंगे A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. अब मैंने आपको बढ़ा है कि बाएं कि दर जिदर बांदा कब बाएं, खरदाया कि दर जिदर बांदा, तो बाएं से सतरवे के बाएं, एक, दू, तीन, चार, पांच, छह, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चाउदा, पंदरा, सोला, सतरा, यानि क्यों, के ब बाएं, तो बाएं कि दर है, कि दर ही ये बाएं, आपको ध्यान रखना है, तो आप देखना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ, कोना है अंसर जै, अब कुछ लोग यहां पर डायरेक भी करते हैं, जब देखें कि वास्तवी क्रम में हो, जब, जब, वार्ण माला वास्तवी क्रम में हो, तो बाया, बाया जुड़ जाता है, बाया, प्लस जाया, ये जुड़ जाता है, और दाया प्लस बाया और दाया माइनस दाया तो यहां पर हमारा है बाये से बाये यानि 17 में से साथ चले गए दस अब काउंट पहले पॉइंट से करना है यानि किदर से बाये से तो एक दो तीन चार पांच है साथ आठ नो दस अब अगर आपके लर्णिंग प्रोसेस में सीधा है कि बाये से यानि कि ए साइट से जहां स्टार्ट हो तो हम ऐसा भी कह सकते हैं कि 17 में से बारवें अक्षर के दाएं आठवा अक्षर क्या होगा तो जब आगे आगे जी वर्ण माला की बात कर रहा है तो हमने आप से पहले गाद आप अलफावेड लिखोगे और अलफावेड लिखने के बाद उसमें आगे की प्रोसेस करोगे अब उसने कहा कि बाएं से डाएं तो यानि बाया और दाया मैंने आप से क्या कहता है बाया प्लस दाया तो बाया से है बारवा प्लस आठ यानि बीसमा अकसर कौन सा अकसर कौन सा होता है अब आप गिनेंगे तब भी देखना है एक दू तीन चार पांच है साथ आठ नो दस व्यारा बारा तेरा चाओदा अंडरा सोला सतरा अठारा उनिस बीस कौन आया तो हमारा यहां का आंसर है चलते अगले प्रस्ट भी तो अब हमारे पास प्रस्ट है कि अंग्रेजी वर् अब फीर से आपको लिखनी है और देखते हैं कि इस बार हमारा कौन सा सोटकट और किस तरीके से परियोग करना है अब हमारा जैट साइट से कॉस्टन है तो अब जो है कि हमारा कॉस्टन दाएं यह और से है और आगे जो बढ़दा वो बढ़दा बाई होगा आपसे दोनों विपरीत हो तो हमें क्या करना है दाया प्लस बाया जोड देना है हमारे पास होगा है 14 प्लस 7 21 इकीसवा अक्षड क्या होगा जब दाया से या तो हम एक्कीसवा गिने या कोई शोट्रिक हो तो जब जैड साइट आप यह ध्यान रखेगा जेड साइट से काउंटिंग हो तो आपको 27 में से 21 गटाना है जो पद आएगा तो छटा पद क्या है छटा पद है हमारा F अब अगर आप काउंट भी करते हो तो आपको वही मिलेगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चाउदा, पंदा, सोला, सतरा, अठारा, उन्निस, बीस, इकिस तो आप देख रहो, वही F ही आना है, तो जब आप कंडिशन को समझ जाएंगे, तो यह सोटकेट वाला हिस्सा भी आप इस्तमाल कर लेंगे, जब भी विपरीत करम में हो, चाईवास्तविक करम में हो, आपको सिस्टम भी इस्तमाल करना है, अब हमारे पास प्रस्टन यद अंग्रे जी वर्णमाला को विपरीत करम में लिखा जाए, तो बाएं से बार्वें अक्षर के दाएं साथमां अक्षर क्या होगा, अब समझ से हैं सभी लोग यह सोचते हैं कि विपरीत कैसे लिखें, तो हमें विपरीत इस चाहिए लिखना चालू करना है, A, A, B, C, D, E, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z है, अब हमने आपको पहले कहा था कि Z साइड हो, कौन जी साइड, Z साइड, तो टोटल काउंटिंग के बाद 27 से लेस करना, तो अभी वो हमसे कहे रहा है, बाएं से बार्वें के दाएं, तो हमारे पास एक तो बाया है, दूसरा दाएं है, तो यह दूनों जुडेंगे आएं से बार्वें के दाएं सात्मा यानि की 19 मां अक्षर, अब 19 मां अक्षर लेना कि तरे बाइयां कि तरे अपना, बांदा लिखेंगे तो मैंने आपको पहता पता चल जाएगा की कौन है, और 19 मां अक्षर वाइं यानि की Z साइड है, और 27 मैं से 19 लेस करते हैं, तो हम मिलता है आठ्वां अक्षर कौन सा होता है आठ्वां अक्षर होता है है त्यारी हमारा आंसर क्या होगा है अब अगर आप गिनोंगे 19 वा अक्षर तब भी अची आएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ, आठ, नो, दस, त्यारा, बारा, तेरा, चाउधा, पंदरा, सोला, सत्रा, ठारा, उन्निस तो क्या आया है? अब अगर वो बाया-बाया पूस्ता तो हम क्या करते? माइनस करते? अलफावेट का नमबर निकालते? और 27 से लेस कर लेते? फिर वो दाएं से पूस्ता तो हम दाएं से नॉर्मल नमबर रखते? और वही नमबर हमारा बाया-बाया दाया-दाया होता तो घटके आ जाता? दाया-बाया होता तो जुड़के आ जाता? बात आपको प्रिद लिखना है अरधांस का मतलब क्या होता है अरध का मतलब होता है आधा और अंस का मतलब भाग यानि ए से लेकर जड तक 26 लेटर होता है और 26 लेटर को आधा-धा करेंगे तो क्या हो जाएगा तेरा और तेरा यानि ए से एं तक पहला भाग और एं से जड तक दूसरा भाग तो आब इन दोनों को लिखे का इसे दोनों को लिखने का तरीका है हमारे पास जो हम क्या कर देंगी परता मर्दान जुरुटा लिखना तो परता मर्दान इसको यहां से लिखना चालू कर देता है कि A, B, C, B, E, F, G, H, I, J, K, L, M फिर इदा लिखेंगे, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z अब हम लोगों नहीं यह देखिए कि M से लेकर यह तक जो परता मर्दान से है वो पिप्रीत हो गया है और अगला अर्दान से वास्तवी ग्रूप में पढ़ा है तो प्रस्ण की कंडिशन पूरी हो गई यदि अंग्रेजी वाण माला का परतो मर्दान से विप्रीत क्रम में हो तो आपके दाएं से उन्नीस वाक्षर क्या होगा अब बाया और दाया का जंजट बार बार लोगों को बसता तो मैंने आप से कहा था बांदा सब्द याद रखेंगे जिधर बा है उदर बाया वो जिधर दाय उदर दाय तो दाय से उन्नीस वाक्षर तो तेरा तो यही हो गए एन तक 12 15 16 17 18 19 हमारा आंसर क्या होग यह है F अब इसी थरीके से दिधित्य अर्धान्ज भी विपरीत लिखने का कह सकता है तो दिधिध्य अर्धान्ज विपरीत कैसे लिखते है अगले प स्ट्रे संदे धेठते है अब हमारे पास प्रस्था कि यदि अंग्रेजी वड माला का जुत्ते अर्धान से विपरीत क्रम में लिखा जाए तो बाएं से तेरवे अक्षर के दाएं छटा अक्षर क्या होगा तो हमने आप से पहले कहा था कि जो अर्धान से विपरीत लिखना है उसको हम उल्टा लिख देंगे बाकी सीधा लिख देंगे तो यानि A से M तक का कोई बदलाव नहीं A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M यहां से बदलाव लेना तो हमने कहा था हमें किसी को दिखाना नहीं है कि हम जल्दी लिखते हैं कैसे लिखते हैं हमें तो लिखना है खाले ठीक है न अब वो कह रहा है बाएं से तेरवें अक्षर के दाएं यानि कि बाया और दाया है और बाया और दाया के मेंटर क्या बता है था प्लस यानि कौन सा अक्षर 19 वा अक्षर अब तेरा तो यह होई गए यह चवदा यह पंदरा यह सोला यह सतरा यह अठारा और यह अनिस हमारा अंसर क्या हो गया है हमें लग रहा है कि लिखने की बात अगर आपको सौन रहा है तो कोश्चन भी पूरा समझ लें आ रहा होगा अब हमारे पास जो प्रस्ट है इसमें कंडिशन्स वदलती रहती है जिस तरह की कंडिशन वो बोलता जाएगा उस कंडिशन में अगर आप बनाते चले जाएगे तो आपको पूरा प्रस्ट जो है हल हो जाएगा ठीक है ना तो यहां आप जो कंडिशन कह रहा है यदि तो नए अक्षरों के क्रम में दाए छोर से तीसरा अक्षर कौन होगा तो सबसे पहला काम दो हम भी हम अलफाबेट लिख लें a me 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 c d f g h i j k l m p q अब उसने क्या कहा कि A B A B के लिए A C D के लिए B इस दोनों के लिए C इन दोनों के लिए D इन दोनों के लिए D इन दोनों के लिए E फिर इन दोनों के लिए F इन दोनों के लिए H इन दोनों के लिए H इन दोनों के लिए M अब उसने का दाएं छोड से तीसरा, कौन सब आपको हो दाइए, बाँ दाएं छोड से तीसरा को नहीं है, पहला दूसरा तीसरा, यान्सर क्या हुआ है, के अब हमारे पास प्रस्णा है कि अंग्रेजी मुर्ण माला में जीते ता एस के ठीक मद्ध में को ना है, तो सबसे पहले दू अलफाबेट, हमें ऐसे कॉस्चन में उसने का जीत था है, इसके ठीक बीच में को ना आएगा, तो हमें यह इतने अलफाबेट लिखने की जरूरत नहीं है, यह हम काट सकते हैं, ठीक है, जी तता है इस तक के लिख दी है, आगे हमने लिखे नहीं, क्यों लिखना इसके जरूरी था कि पहले लिख लो, अब इन दोनों के बीच में कोन आएगा तो, इस छोर से और इस छोर से, कितने लोग हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, ग्यारा लोग है, जी और एस के बीच में, अगर ये विसम संख्या न होती, तो इनके बीच कोई ना आपाता, अब ग्यारा लोग है, तो पांच इदर छोड़ दीजिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच, छोड़ दीजिए, पीचे कोन बचा, एम, और तरीका और भी है, कि किस के बीच में बूज रहा है, जी और एस के बीच में, जी का नंबर होता है, 7 और S का नंबर होता है, 19, तो हम ऐसा कर सकते हैं, जी बीच में निकालना होता है, तो 7 प्लस 19 बटे 2, यानि तेरवां अक्षर, और तेरवां अक्षर क्या है, तेरवां अक्षर है, अपना M, तो देखो, डायरेक्ट भी आ सकता है, अगर ये भाग पूरा-पूरा करना जाए, तो आप समझ लीजाएगा कि बीच में कोई पद आई नहीं चाकता, तो आप इसको निकाल नहीं पाएंगे,